हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Rk Study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइज आज हो गया है अट्ठाईस आठ दो हज़ार इक्कीस और इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि आप सभी का मॉक टेस्ट स्टार्ट हो गया है और आप सभी लोग मॉक टेस्ट भी बहुत सारे स्टूडेंट दे रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट की प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, मॉक टेस्ट देने में, रजिस्ट्रेशन करने में और उसके बाद एग्जाम जो मॉक टेस्ट देना है उसमें, ठीक है। और यहाँ पे ये भी सवाल आ रहा है कि मोबाइल से दे या लैपटॉप से दे, इस टाइप के बहुत सारे गलतियाँ हो रही है और इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे। तो इसके बारे में ही आज बात करने वाले हैं, पूरे अच्छी तरीके से एक एक पॉइंट बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पे मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जितने भी हमारे सेकेंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, सभी लोग एक एक पॉइंट ध्यान से समझ लेंगे क्या क्या आपको करना है, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। किसी को कुछ प्रॉब्लम होगा तो उसका भी सोल्यूशन। तो गाइस सबसे पहले आपको तय करना है कि आपको मोबाइल से देना है या तो फिर आपको लैपटॉप से देना है, ठीक है। तो आप सभी लोग के पास ज़्यादातर मोबाइल है, इसलिए मोबाइल से बता दे रहे हैं। तो सबसे पहले आपके मोबाइल के क्रोम पे जाना है, ठीक है। क्रोम पे जाने के बाद गूगल पे सर्च करेंगे यूराइज, और जैसे ही यूराइज सर्च करेंगे, ठीक है, आपको इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। तो आप सिंपली स्टूडेंट लॉगिन में लॉगिन कर देंगे। तो भाई आपको कुछ इस तरह से यूराइज का आपका लॉगिन पेज खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सिंपली यूजर आईडी और पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे सिंपली आप लॉगिन कर देंगे। लॉगिन करेंगे तो आपको इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा और आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है, जो थ्री, थ्री बटन यहाँ पे दिख रहा है। फिर आपको एग्जामिनेशन टाइम टेबल पे जाना है, फिर आपका सारा डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जैसे कि सेमेस्टर हो गया, यूजर नेम, पासवर्ड या यूआरएल सभी यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके बाद ये जो आपका यूआरएल है यहाँ पे सिंपली आप लोग क्लिक करेंगे। तो गाइस जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लिखेगा I am not a robot submitted, ठीक है। तो इसको सिंपली आपको क्लिक करना है, क्लिक करते हैं यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपको कुछ इस तरह से आपका इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ पे लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है और यहाँ पे जारी करना है, ठीक है। तो जो आपका अभी जो लॉगिन में हम दिखा रहे थे, यूजर आईडी और पासवर्ड दिखा रहे थे, उसको आपको सिंपली नोट कर लेना है। नोट करके किसी चीज़ पे इसके बाद फिर यहाँ पे आपको डाल देना है। तो गाइस जैसे वहाँ पे डालेंगे तो आपको ऑटोमेटिक एक पेज खुल जाएगा, जहाँ पे लिखा गया उत्तर प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड पंजीकरण फॉर्म, ठीक है। जहाँ पे आपको लॉगिन आईडी का यहाँ दिया रहेगा, नाम दिया रहेगा आपका, ईमेल आईडी दिया रहेगा, यहाँ पे नंबर दिया रहेगा। जैसे कि मेरा नंबर शो नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। किसी किसी का ईमेल आईडी भी शो नहीं हो रहा है, ठीक है, तो कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे सारे के सारे आपके सब्जेक्ट लिखे रहेंगे। देन यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना है। इसके बाद यहाँ पे मैं सहमत हूँ, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली क्लिक करके आवेदन को यहाँ पे आगे बढ़ाएं, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो गाइस जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको लिख देगा धन्यवाद, आपका आवेदन अब पूरा हो गया है, कृपया चेहरा परीक्षण के लिए फिर से लॉगिन कीजिए। मतलब आपको जो फोटो है उसके लिए फिर से परीक्षण करने के लिए बोला जाएगा। तो यहाँ पे लॉगिन यहाँ पे दिखा गया, लॉगिन करने के लिए क्लिक करें तो यहाँ पे आपको सिंपली लॉगिन के लिए क्लिक कर देना है।
तो गाइस यहाँ पे सिंपली इस तरह का आपको इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ पे आपको फोटो लेने के लिए बोला जाएगा। तो आप सिंपली यहाँ पे टेक करेंगे तो आपका फोटो आ जाएगा। एक बार फिर से टेक करेंगे तो दूसरा फोटो आ जाएगा, ठीक है। दो बार फोटो आपका लेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दो बार यहाँ पे टेक टेक जो लिखा गया है इसको सिंपली क्लिक करते जाएंगे, ठीक है। इसके सिंपली कुछ आपको इस तरह से यहाँ पे लिखेगा click to previous applications for, तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो गाइस उसके बाद आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे लिख देगा, जैसे फोटो आपने जैसे ही क्लिक वहाँ पे कर दिया दोनों, तो आपका चेहरा परीक्षण पूरा हो गया है, ठीक है। आपका चेहरा परीक्षण पूरा हो गया है, कृपया अभी अपने आवेदन का पूरे लोकन करें, साथ ही मॉक टेस्ट देने के लिए पुनः लॉगिन करें। यानी आपको पुनः उस समय मॉक टेस्ट देना है तो आपको पुनः क्या करना पड़ेगा, फिर से लॉगिन करना पड़ेगा वहीं शुरू से जाकर, ठीक है। तो आपको सिंपली इसको क्लिक करेंगे, जैसे ही इसको क्लिक करेंगे तो कुछ आपको इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो सिंपली आपको इसको स्क्रीनशॉट मार लेना है और पीडीएफ को क्या कर लेना है, सेव कर लेना है, ठीक है, रख लेना है आपको, क्योंकि ये कॉलेज में आपके लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फोटो शो हो जाएगा, यहाँ पे नाम वगैरह शो हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आईडी वगैरह पूरी चीज़ हो जाएगी। इसको सिंपली आपको सेव कर लेना है। तो गाइस जैसे ही सेव करेंगे पुनः आपको यहाँ पे आना है, ठीक है, बैक हो जाएंगे आप डायरेक्ट। फिर पुनः यहाँ पे आपको User Id जो आपको मिला है और Password जो मिला है सिंपल यहाँ पे डालेंगे और जारी करेंगे तो आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। सिंपली आगे जब यहाँ पे आपको इस तरह से इंटरफेस मिल जाएगा तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू जो दिख रहा है यहाँ पे सिंपली आपको कंटिन्यू करना है। यदि कोई प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पे देखिए प्रोटेक्टर आपके लिए लगाए गए हैं, यहाँ पे आप चैट कर सकते हैं। इसके बाद सारी चीज़ें आपकी चेक होगी, जैसे कैमरा, माइक्रोफोन, ब्राउजर, ठीक है, इस टाइप के जितने भी चीज़ें होंगी सारे के सारे यहाँ पे चेक किया जाएगा। जैसे ही चेक होगा आप यहाँ पे कंटिन्यू का बटन आएगा, आपको सिंपली क्लिक करना है यहाँ पे। यदि मोबाइल, मोबाइल से आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो आपको सिंपली मोबाइल को घुमा लेना है, ठीक है, इस तरह से कुछ। आगे जितने भी इंस्ट्रक्शन आपको दिए जाए सभी को अलाउ करते जाएंगे। यहाँ पे प्रोसेस नाउ दिया गया है, प्रोसीज नाउ, तो यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है। तो गाइज आपको किस इस तरह से आपका यहाँ पे फोटो दिखाएगा और यहाँ पे आपका जो, अ, क्वेश्चन है यहाँ पे आपको क्वेश्चन शो होंगे, ठीक है। विकल्प भी दिए रहेंगे, इसमें शो नहीं हो रहा है तो विकल्प भी आपको दिए रहेंगे, आपको सिंपली उसको क्लिक करना और लास्ट में एक बटन दिया रहेगा, ठीक है, वहाँ पे आपको क-, जब हो जाएगा सारा का सारा क्वेश्चन तो आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया एस एंड, मतलब ये आप एंड करना चाहते हैं, आप जो एग्जाम दे रहे हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। दो बार आपको मॉक टेस्ट देना है, ठीक है। तो एक बार आप जैसे ही देंगे तो आपको लिख देगा टेस्ट सफलतापूर्वक एक बार कंप्लीट हो गया, ठीक है। फिर एक बार फिर वहीं पे जाएंगे, फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर और Password डालेंगे, फिर यही प्रोसेस करेंगे, ठीक है। तो दो बार आपका क्या हो जाएगा, जो आपका मॉक टेस्ट है सक्सेसफुल हो जाएगा। एक ही बार में दे सकते हैं या तो फिर अगले दिन भी एक दिन करके दे सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
तो I hope guys कि आप समझ गए होंगे कि आपको रजिस्ट्रेशन सबसे पहले कैसे करना है, इसके बाद मॉक टेस्ट या Exam कैसे देना है, ठीक है। दोनों के लिए एक ही स्टेप है। तो आपको मॉक टेस्ट और Exam कैसे देना है कि I hope कि समझ गए होंगे, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है इन सभी चीज़ों को करने के लिए, जैसे ही प्रॉब्लम आपकी आती है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे कि उस समय फिर बिल्कुल नहीं छुएंगे कोई भी चीज़ें, ठीक है, वहाँ पे फिर छेड़छाड़ नहीं करेंगे, नहीं तो आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा, ठीक है। पाँच बार आपको चांस दिया जा रहा है, इसलिए कह रहे हैं कि कोई भी प्रॉब्लम हो तो वहाँ पे उस बार छेड़छाड़ नहीं करेंगे और सभी लोग टाइम से छेड़छाड़ करेंगे, जैसे छः बजे शाम से लेके मॉर्निंग में सात बजे के बीच में ही छेड़छाड़ कुछ भी करेंगे, ठीक है। इसके बीच में अगर इसके आगे पीछे कुछ कोई भी टाइम में अगर आप कुछ करते हैं इससे छेड़छाड़, तो आपका क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा और इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे, ठीक है। फिर आपको कॉलेज वगैरह से संपर्क करना पड़ेगा। तो I hope कि समझ गए होंगे। तो समझ गए होंगे तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।